हेलो फ्रेंड्स, जय श्री महाकाल। मैं सार्थक शुक्ला आप सभी का स्वागत करता हूँ YouTube channel study with Shipra Tire पर। दोस्तों, आज हमारी क्लास का टॉपिक है मध्य प्रदेश के प्रमुख समारोह। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्टेट लेवल एग्ज़ाम के हिसाब से भी और इंडिया लेवल के एग्ज़ाम के हिसाब से भी, क्योंकि इसमें एक क्वेश्चन ऐसा है कि इंडिया का सबसे बड़ा नृत्य समारोह कहाँ आयोजित किया जाता है। इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा दोस्तों। चलिए बिना समय गंवाए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों वैकेंसीज की जानकारी और पढ़ाई से रिलेटेड वीडियोस की जानकारी के लिए shipra Tire चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों, सबसे पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट है, मध्य प्रदेश समारोह। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश समारोह नई दिल्ली में आयोजित होता है। इसकी शुरुआत 1982, 1982 में हुई थी। इसमें मध्य प्रदेश की सांस्कृतिक विरासत की झलकियाँ प्रस्तुत की जाती हैं। इसमें गायन, नृत्य एवं वादन, चित्र आदि का आयोजन किया जाता है। दोस्तों, इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा कि मध्य प्रदेश समारोह जो है वो नई दिल्ली में आयोजित होता है और इसकी शुरुआत उन्नीस सौ बयासी में की जाती, की गई थी। ठीक है दोस्तों, 1982 से इसे मनाया जा रहा है कहाँ पर? नई दिल्ली में। अगला है कालिदास समारोह। कालिदास समारोह उज्जैन में मनाया जाता है, महाकाल नगरी, है ना दोस्तों। 1958 से इसकी शुरुआत की गई थी दोस्तों, कालिदास समारोह। और इस चीज का ध्यान रखिएगा दोस्तों, जैसे किसी भी समारोह के आगे जो नाम है, जैसे ये कालिदास समारोह, तो दोस्तों ये किसी व्यक्ति का नाम है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। ये जितने भी हैं कोई बड़े व्यक्ति हैं जिन्हें कोई पद्म भूषण, पद्मश्री, भारत रत्न जैसी कोई चीजें मिल रखी हों या बहुत बड़े लेखक हों, उनके नाम पर ये समारोह आयोजित किए जाते हैं। तो कालिदास समारोह जो है उज्जैन में आयोजित किया जाता है। 1958 से इसकी शुरुआत हो गई थी दोस्तों। और इसमें क्या-क्या होता है? इसमें परंपरागत रंगमंच, परिसंवाद, वाद विवाद, नाटक, चित्र प्रदर्शनी का आयोजन किया जाता है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि कालिदास समारोह का आयोजन कहाँ किया जाता है? उज्जैन में। अगला है खजुराहो नृत्य समारोह। खजुराहो नृत्य समारोह उसके नाम से ये दोस्तों खजुराहो में आयोजित किया जाता है। इसकी शुरुआत 1976 से की गई थी। दोस्तों मैं आप लोगों के लिए सारी इंफॉर्मेशन लाया हूँ समारोह से रिलेटेड, क्योंकि आपसे क्वेश्चन भी ये पूछा जाता है कि इस समारोह की शुरुआत कब की गई थी। तो खजुराहो समारोह की शुरुआत की गई थी 1976 में।
इसमें भारतीय शास्त्रीय नृत्य की सभी शैली में प्रतिष्ठित कलाकार शामिल होते हैं। यह मध्य प्रदेश में ही नहीं, पूरे भारत का सबसे बड़ा नृत्य समारोह है। जी हाँ दोस्तों, कभी आपके सामने क्वेश्चन आ जाए कि भारत का सबसे बड़ा नृत्य समारोह कौन सा होता है तो वो है खजुराहो नृत्य समारोह। इसकी शुरुआत 1976 से की गई थी। इसको अंडरलाइन कर लीजिए दोस्तों लिखकर कि भारत का सबसे बड़ा नृत्य समारोह खजुराहो नृत्य समारोह है और 1976 में इसकी शुरुआत की गई थी। अगला समारोह जो है तानसेन समारोह, सब जानते हैं तानसेन के बारे में, है ना? तानसेन समारोह जो है वो ग्वालियर में आयोजित किया जाता है और इसकी शुरुआत 1980 में की गई थी। शास्त्रीय संगीत का एक प्रतिष्ठित समारोह है। देश के तीर्थ संगीतज्ञ, गायक और वादक शामिल होते हैं। ठीक है दोस्तों, यानी कि तानसेन समारोह ग्वालियर में आयोजित किया जाता है। 1980 में इसकी शुरुआत की गई थी। उस्ताद अलाउद्दीन खां संगीत समारोह, दोस्तों इसको खां पढ़िएगा, बहुत सारे लोग इसको खान पढ़ते हैं, खान नहीं है ये खां है। अलाउद्दीन खां, उस्ताद अलाउद्दीन खां संगीत समारोह है मैहर। मैहर सतना जिले के अंतर्गत आता है दोस्तों। ठीक है, यह बाबा अलाउद्दीन संगीत की विविधतापूर्ण प्रस्तुति होती है। इसका मुख्य आकर्षण अलाउद्दीन के द्वारा स्थापित मैहर बैंड है। तो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। उस्ताद अलाउद्दीन खां संगीत समारोह कहाँ आयोजित किया जाता है? मैहर। और मैहर कहाँ आता है दोस्तों? सतना जिले में। अगला है दोस्तों ओरछा। ओरछा उत्सव निवाड़ी में मनाया जाता है। ये मध्य प्रदेश का बावनवा जिला बना है दोस्तों। 52 जिला, मध्य प्रदेश में बावन जिले हैं और उसमें से सबसे नया भी जिला बना है निवाड़ी। निवाड़ी किससे अलग होकर बना है दोस्तों? टीकमगढ़ से। ठीक है दोस्तों, टीकमगढ़ से अलग होकर बना है निवाड़ी। तो ओरछा उत्सव जो है वो कहाँ पर आता है दोस्तों? निवाड़ी में मनाया जाता है। इसकी शुरुआत कब से की जा रही है दोस्तों? 1994 से इसकी शुरुआत की जा चुकी है। ओरछा उत्सव कहाँ मनाया जाता है दोस्तों? निवाड़ी में। इसमें बुंदेलखंड के कलाकारों को का नृत्य गायन एवं वादन आयोजित किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट, बाल कृष्ण शर्मा नवीन समारोह शाहजहांपुर में आयोजित किया जाता है। 1982 में इसकी शुरुआत की गई थी। बाल कृष्ण शर्मा नवीन समारोह का आयोजन शाहजहांपुर में किया जाता है और 1982 में इसकी शुरुआत की गई थी। इसमें विभिन्न प्रकार के सांस्कृतिक समारोह आयोजित किए जाते हैं। ठीक है दोस्तों, अगला देखते हैं उस्ताद आमिर खान संगीत समारोह। दोस्तों इस चीज का ध्यान रखिएगा, ये आमिर खान है वो जो है आपके सामने मैं बता देता हूं ताकि आप कंफ्यूज ना हो जाओ।
ये उस्ताद अलाउद्दीन खां है, ठीक है दोस्तों, ये उस्ताद अलाउद्दीन खां हैं और जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो उस्ताद आमिर खां हैं, ठीक है दोस्तों। यहाँ अलाउद्दीन हट चुका है, ये सिर्फ आमिर खां है। तो उस्ताद आमिर खां संगीत समारोह की बात की जाए तो वह इंदौर में होता है। यह समारोह सुप्रसिद्ध सितार वादक उस्ताद आमिर खां की याद में आयोजित किया जाता है। इसमें देश के प्रमुख सांस्कृतिक एवं शास्त्रीय संगीत से जुड़ी हस्तियाँ भाग लेती हैं। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हो सकता है लोगों को। उस्ताद अलाउद्दीन खां संगीत समारोह कहाँ पर होता है? मैहर में, जबकि सिर्फ उस्ताद आमिर खां है तो उसका आंसर होगा आपका इंदौर। ठीक है दोस्तों, जी हाँ। अब आगे देख लेते हैं, ये सब आप देख ही चुके हैं उस्ताद आमिर खां और ये सब। अब आता है सुभद्रा कुमारी चौहान समारोह। सुभद्रा कुमारी चौहान समारोह कहाँ मनाया जाता है दोस्तों? जबलपुर में। इसकी शुरुआत भी 1982 में हुई थी। बहुत सारे समारोह ऐसे हैं मध्य प्रदेश के जिनकी शुरुआत 1982 में की गई थी। तो दोस्तों आप लोग आसानी से याद रख सकते हैं, 92 को एक बार में लिख के आप सारे समारोह एक बार में लिस्ट बना सकते हैं। तो सुभद्रा कुमारी चौहान समारोह जबलपुर में आयोजित किया जाता है। 1982 में इसकी शुरुआत की गई थी। इसमें देश के प्रख्यात साहित्यकार एवं कला विशेषज्ञ भाग लेते हैं। अगला है ध्रुपद समारोह। ध्रुपद समारोह भोपाल में आयोजित किया जाता है, मध्य प्रदेश की राजधानी में। इसकी शुरुआत 1981 में की गई थी। यह संगीत की ध्रुपद विधा को बढ़ावा देने के लिए गुरु शिष्य परंपरा के आधार पर आयोजित किया जाता है। दोस्तों इस चीज का ध्यान रखना, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि ध्रुपद समारोह किस के आधार पर आयोजित किया जाता है, तो इसका आंसर है गुरु शिष्य परंपरा। ये क्वेश्चन पहले भी पूछा जा चुका है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। जो ध्रुपद समारोह है वो भोपाल में आयोजित किया जाता है, 1981 में इसकी शुरुआत की गई थी और यह गुरु शिष्य परंपरा के आधार पर आयोजित किया जाता है। अगला सवाल, अगला सवाल है, अगला समारोह है दोस्तों, अगला समारोह है मालवा उत्सव। जी हाँ दोस्तों, मालवा में आप जानते हैं उज्जैन, इंदौर, मांडू जो है या मांडव जिसको आप बोल सकते हैं मांडव, तो इंदौर, उज्जैन और मांडव में इसका आयोजन किया जाता है। 1991 में इसकी शुरुआत की गई थी। इसमें मालवी शैली के नृत्य प्रस्तुत किए जाते हैं और हस्तशिल्पी के मेले भी आयोजित किए जाते हैं। दोस्तों हस्तशिल्पी मतलब हाथ से बनाई गई सारी चीजें। जी हाँ दोस्तों, इसे हस्तशिल्प कहते हैं। तो इसमें मालवी शैली के नृत्य प्रस्तुत किए जाते हैं और हस्तशिल्प के मेले भी आयोजित किए जाते हैं। और दोस्तों मालवा उत्सव कहाँ कहाँ मनाया जाता है? इंदौर, उज्जैन और मांडव में इसकी शुरुआत हुई थी 1991 में।
अब दोस्तों ये तो थे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो जो मैंने अभी आपको करवा दिए। अब कुछ अन्य भी हैं जो किसी किसी एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं और बच्चे बोलते हैं कि सर ये कुछ सा नया देखने को मिला। दोस्तों नया कुछ नहीं होता है, कुछ ऐसे छोटे छोटे समारोह होते हैं जो आयोजित तो किए जाते हैं लेकिन उनका प्रचार प्रसार ज़्यादा नहीं किया जाता है। जैसे अब अपन पढ़ेंगे दोस्तों विभिन्न शहरों में आयोजित होने वाले अन्य समारोह, जैसे निमाड़। अब दोस्तों मालवा का पूछा जाता है लेकिन निमाड़ का कम पूछा जाता है। तो निमाड़ उत्सव होता है खंडवा खरगोन में, जिनको सुनहरे जिलों के नाम से भी आप जानते होंगे। खंडवा खरगोन को सुनहरे जिले, ये क्वेश्चन आ चुका है कि सुनहरे जिलों के नाम से किन दो जिलों को जाना जाता है, तो वो है खंडवा और खरगोन। तो दोस्तों ये खंडवा, खरगोन और बड़वानी और मुख्यतः महेश्वर, जो कि खरगोन के अंतर्गत आता है महेश्वर, यहाँ पर आयोजित किया जाता है। इसकी शुरुआत 1994 में की गई थी। अगला है दोस्तों टेपा समारोह। दोस्तों टेपा समारोह में बता दें हास्य कलाकार आते हैं। जी हाँ दोस्तों, हर साल ये किसी कॉमेडियन को अवार्ड दिया जाता है और इसका आयोजन उज्जैन में होता है। 1991 में इसकी शुरुआत की गई थी। टेपा समारोह बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट दोस्तों, कॉमेडियंस के लिए किया जाता है ये समारोह, ठीक है। अगला है दुर्लभ वाद विनोद समारोह, ये भोपाल में किया जाता है। अगला है पद्माकर समारोह, ये सागर में आयोजित किया जाता है। लोकरंग समारोह, ये भोपाल में आयोजित किया जाता है। जनजाति फिल्मी उत्सव, ये इंदौर में आयोजित किया जाता है। अगला और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट अगर आ जाए आपके एग्जाम में दोस्तों, लता मंगेशकर सुगम संगीत इंदौर में आयोजित किया जाता है, क्योंकि लता मंगेशकर जी कहाँ की रहने वाली थी दोस्तों? इंदौर की। लता मंगेशकर सुगम संगीत समारोह कहाँ आयोजित किया जाता है? इंदौर में। विनोद समारोह भोपाल में आयोजित किया जाता है। मध्य पर्व समारोह भोपाल में आयोजित किया जाता है। राजशेखर समारोह भोपाल में आयोजित किया जाता है। भवभूति समारोह भी ग्वालियर में ही आयोजित किया जाता है। इस चीज का ध्यान रखिएगा, भवभूति समारोह कहाँ आयोजित किया जाता है? ग्वालियर में, और राजशेखर समारोह भोपाल में। अगला है दोस्तों केशव जयंती समारोह, ये ओरछा में, और ओरछा शहर किसके अंतर्गत आता है दोस्तों? निवाड़ी के अंतर्गत आता है। तो केशव जयंती समारोह ओरछा शहर के अंतर्गत आयोजित किया जाता है और ओरछा निवाड़ी जिले में आता है। अगला है कुमार गंधर्व समारोह, जो कि देवास में आयोजित किया जाता है, कुमार गंधर्व समारोह। भोज समारोह, जी हाँ दोस्तों, भोज नगरी सभी जानते हैं, धार है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आ चुका है कि भोज नगरी की राजधानी जो थी वो थी धार। ठीक है दोस्तों, तो भोज समारोह कहां पर आयोजित किया जाता है? धार में। तुलसी समारोह, तुलसी समारोह चित्रकूट में आयोजित किया जाता है। ठीक है दोस्तों, तुलसी समारोह कहां आयोजित किया जाता है? चित्रकूट में।
नर्मदा महोत्सव भेड़ाघाट जबलपुर में। भेड़ाघाट जबलपुर में। भेड़ाघाट दोस्तों जलप्रपात भी है और ये नर्मदा नदी पर ही है और जबलपुर में स्थित है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद है माखनलाल चतुर्वेदी समारोह। माखनलाल चतुर्वेदी समारोह खंडवा में आयोजित किया जाता है। किशोर कुमार सम्मान समारोह खंडवा में आयोजित किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, खंडवा खंडवा के रहने वाले हैं किशोर कुमार। जी हाँ दोस्तों, तो किशोर कुमार सम्मान समारोह कहाँ पर आयोजित किया जाता है दोस्तों? खंडवा में। इसके अलावा राष्ट्रीय हिंदी नाट्य समारोह ये आयोजित किया जाता है भोपाल में। राष्ट्रीय हिंदी नाट्य समारोह भोपाल में आयोजित किया जाता है। मुक्ति बोध समारोह भिंड में आयोजित किया जाता है। ठीक है दोस्तों, मुरैना भिंड ग्वालियर आप जानते होंगे, ग्वालियर संभाग भिंड मुरैना संभाग में आता है भिंड। ठीक है दोस्तों, चंबल संभाग जिसको बोलते हैं, चंबल संभाग के अंतर्गत एक जिला होता है भिंड। ठीक है दोस्तों, तो मुक्ति बोध समारोह आता है भिंड जिले में, भिंड जिले में इसका आयोजन किया जाता है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपने अंत तक देखा है तो दोस्तों इसको लाइक जरूर कीजिएगा। और दोस्तों अगर वैकेंसीज की जानकारी आपको चाहिए और पढ़ाई से रिलेटेड वीडियोस की जानकारी चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट्स करके ये जरूर बताएं आपको हमारा वीडियो कैसा लगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली क्लास में। थैंक यू फ्रेंड्स, जय श्री महाकाल।